हेलो दोस्तों, welcome back. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raja cricket prediction में। तो आज हम बात करेंगे बिग बैश लीग 2022-23 के मैच नंबर पाँच के बारे में, जो खेला जाएगा 16 दिसंबर 2022 दोपहर दो बज के पैंतालीस मिनट से। और जो इसका वेन्यू रहेगा वो इसका रहेगा Sydney show ground stadium Sydney. ठीक है, तो पूरी वीडियो लास्ट तक देखें। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि कौन-कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है, कौन सी प्लेइंग इलेवेंस है, ठीक है, कि कैसी PITCH REPORT है और कौन से वेन्यू पर मैच हो रहा है, कौन-कौन सी टीम में कौन-कौन से की प्लेयर्स हैं जो अहम भूमिका निभाएंगे। तो वीडियो पूरी ज़रूर देखें। उससे पहले WhatsApp नंबर आपकी स्क्रीन पर है eight four four seven nine three five three nine seven, चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे। जो भी भाई इस वीडियो को देख रहे हैं नंबर को सेव कर लें, नंबर आपके बहुत काम आने वाला है। और वीडियो का लिंक आपको, टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाके हमारा Telegram channel ज्वाइन कर लें, हमारा काम देखें काम कैसा है। और किसी भी भाई को लिंक ज्वाइन करने में दिक्कत हो रही है, डायरेक्टली WhatsApp पर मैसेज कर देना कि राजा भाई टेलीग्राम का लिंक ओपन नहीं हो रहा है या नहीं जो ज्वाइन हो पा रहे हैं हम, मैं आपको WhatsApp पर भी टेलीग्राम का लिंक शेयर कर दूंगा। ठीक है, टेलीग्राम पर आपको विनिंग टीम मिलती है और विनिंग टीम के चांस कितने हैं जीतने के वो मिलता है, DREAM11 UPDATE मिलती है। तो सबसे पहले दो मुकाबला है सिडनी और एडिलेड के बीच है, यानी सिडनी थंडर और एडिलेड स्ट्राइकर के। तो सबसे पहले हम प्लेइंग इलेवेंस की तरफ नजर डाल लेते हैं कि प्लेइंग इलेवेंस में कौन-कौन प्लेयर आपको देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहले सिडनी थंडर की प्लेइंग इलेवेंस की तरफ चलते हैं। देखो ओपनिंग करेंगे इसके मैथ्यू गिलिक और एलेक्स रोज हेल्स। पहले भी इन्होंने ओपनिंग करी थी, बहुत अच्छी ओपनिंग पेयर है। एलेक्स हेल्स बहुत अच्छे बल्लेबाज हैं और गिलिक भी जिस दिन मारते हैं तो ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं। वन डाउन पर खेलेंगे रायल रोसो जो बहुत अच्छी फॉर्म में है। नंबर चार पर रहेंगे इसमें कप्तानी जो कर रहे हैं जेसन सांगा, बहुत अच्छे बल्लेबाज हैं। नंबर पाँच पर एलेक्स रोस, नंबर छः पर हैं डैनियल सेम्स। देखो डैनियल सेम्स बहुत अच्छे बल्लेबाज हैं, बॉलिंग में भी मदद करते हैं टीम के लिए, अपना पार्टिसिपेट करते हैं और बल्लेबाजी में भी जान डाल देते हैं। इसके बाद आ जाते हैं नीचे ओलिवर डेविस, बल्लेबाजी कर लेते हैं ये भी। अब ये सात तक तो इनके पास प्रॉपर बल्लेबाज हो गए। नंबर आठ पर हैं क्रिस ग्रीन, ये भी देखो बल्लेबाज हैं वैसे, लेकिन ये ऑलराउंडर में काउंट होते हैं और बॉलिंग में मानता हूँ कि बल्लेबाज बहुत ना के बराबर हैं, लेकिन गेंदबाज बहुत अच्छे हैं, टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट हैं। इसके बाद आ जाते हैं फजुल्ला फारूकी हैं, गुरिंदर संधू हैं और ब्रैंडन डुकेट हैं, ये इनकी गेंदबाजी है। तो भाई सिडनी थंडर इस बार बहुत अच्छा खेल रही है, पहला मैच भी अच्छा जीता है इसने, दूसरा मैच है इस लीग का, और मुझे लगता है कि इस बार भी अच्छा प्रदर्शन ये करेगी मैच में। अब दूसरी जो टीम है एडिलेड स्ट्राइकर, डिफेंडिंग चैंपियन, ठीक है, देखो एडिलेड भी अपना एक मैच जीत कर आ चुकी आ रही है अभी इस बिग बैश में, और सिडनी थंडर भी। सिडनी थंडर ने पहला ही मुकाबला जीता था मेलबर्न स्टार से, और एडिलेड ने सिडनी सिक्सर को हराया था, ठीक है ना। तो दोनों एक एक मुकाबले जीत कर आ रही हैं। और एडिलेड स्ट्राइकर की जो टीम है, ओपनर हैं जैक वेदरल्ड और मैट शॉर्ट, मैथ्यू शॉर्ट, दोनों बहुत अच्छे बल्लेबाज हैं। और सबसे बड़ी चीज़ है कि गेंदें ख़राब नहीं करते हैं, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। वन डाउन पर हैं क्रिस लिन, नंबर चार पर हैं एडम होस, नंबर पाँच पर हैं कॉलिन डी ग्रोहम, नंबर छः पर हैं थॉमस केली, नंबर सात पर है हैरी नेल्सन, ये इनके विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, और नंबर आठ पर हैं राशिद खान। देखो राशिद खान भी बल्लेबाजी कर लेते हैं, तो इनके पास टोटल आठ बल्लेबाज हैं एक तरीके से। नंबर नौ पर हैं जो बॉलर हैं हेनरी थॉर्टन, नंबर दस पर हैं वेस अगर, नंबर छः पर हैं इनके कप्तान साहब पीटर सिडल। तो वो पीटर सिडल कप्तानी अच्छी करते हैं, बॉलिंग भी अच्छी करते हैं इस एज में, और इनकी जो जान है टीम की राशिद खान है और वैस अगर इनके दो जो स्पिनर हैं बहुत अच्छी गेंदबाजी करते हैं। तो एडिलेड स्ट्राइकर इस बार और मजबूत हो गई है, ठीक है ना, और बहुत अच्छा खेल भी रही है। तो ये दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवेंस है। अब आगे चलते हैं, एक बार PITCH REPORT की तरफ नज़र डाल लेते हैं कि भाई सिडनी शोरूम जो ग्राउंड है, स्टेडियम है सिडनी में, वो किस तरीके से बिहेव करता है और पुराने रिकॉर्ड क्या क्या रहे हैं। पुराने रिकॉर्ड की तरफ नज़र डालें तो टी ट्वेंटी डोमेस्टिक में अभी तक टोटल अट्ठाईस मैच खेले गए हैं, ट्वेंटी एट इस ग्राउंड पर। बैटिंग फर्स्ट ने जीते हैं पंद्रह और बैटिंग सेकंड ने जीते हैं तेरह, यानी कि मुकाबला बराबर सराबर का रहता है। थोड़ा सा बेनिफिट रहता है फर्स्ट बैट के लिए, ठीक है ना, क्योंकि ये ग्राउंड थोड़ा स्लो है। अब स्लो कैसे है वो नीचे आपको दिख रहा होगा। Average score in the first bat का है एक सौ इक्यावन, यानी एवरेज स्कोर एक सौ इक्यावन है, तो एक सौ साठ पैंसठ तो एक बहुत अच्छा फाइट वाला स्कोर हो गया यहाँ पर, ठीक है। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो पर्थ ने बनाया था यहाँ पर 195, यानी एक सौ पचानवे रन एक विकेट के नुकसान पर। लोएस्ट स्कोर की बात करें तो सिडनी सिक्सर का है छिहत्तर रन पर ऑल आउट हो गई थी। अब नीचे देख लीजिए स्कोरिंग पैटर्न की बात करते हैं। बिलो स्कोर वन फिफ्टी, एक सौ पचास से जो कम स्कोर बनाए नौ बार बनाए, और स्कोर बिटवीन 150 टू 170 ग्यारह बार बनाए, और 170 से 190 के बीच जो बना है सात बार बनाए, और एक ही बार बनाए, यानी 28 मैच हो चुके हैं और एक ही बार दोनों टीमों सोचो तो अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन पारियों में सिर्फ एक ही बार हुआ है कि 190 का स्कोर गया। इसका मतलब ये है कि भाई विकेट बहुत ज़्यादा स्लो है, ना स्कोर करना बहुत मुश्किल होता है। तो मैं ऐसे विकेट पर मज़ा आने वाला है, और जब बॉलिंग स्पिन की मामला हो, राशिद खान हो, दूसरी तरफ भी अच्छे स्पिनर हैं, तो बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है इसमें, ठीक है ना। आगे चलते हैं हम हेड टू हेड मुकाबलों की बात करें। देखो हेड टू हेड टोटल अभी तक इन दोनों टीमों के बीच एडिलेड स्ट्राइकर और सिडनी थंडर के बीच टोटल सत्रह मैच हुए हैं, जिसमें मुकाबला बराबरी सराबरी का रहा है, बिल्कुल ज़्यादा ना कम ना कम ना ज़्यादा। एडिलेड स्ट्राइकर ने आठ मैच जीते हैं सत्रह में से, और सिडनी थंडर ने नौ मैच जीते हैं। तो ये नहीं कहेंगे कि किसी को कोई बहुत ज़्यादा दबाव में रहता है या कोई किसी पर हावी रहता है, ठीक है ना। ये बराबरी का मुकाबला है और बराबरी का ही होने वाला है ये कल मुकाबला। अब बात करते हैं की प्लेयर्स की। की प्लेयर्स सबसे पहले सिडनी थंडर की तरफ आते हैं। देखो एलेक्स हेल्स, राइल रोसो दोनों अच्छे बल्लेबाज हैं, और सबसे बड़ी चीज़ वर्ल्ड कप में देखा होगा दोनों ही फॉर्म में रहे हैं। जेसन सांगा भी ये फॉर्म में रहते हैं, कप्तानी बहुत अच्छी करते हैं। इसके बाद डेनियल सेम्स, ये चारों इनके की प्लेयर्स हैं। गुरिंदर संधू हैं, बॉलर हैं, और फजल फारूकी हैं, ये भी बॉलर हैं। तो ये की प्लेयर्स हैं इसकी टीम के, जो भी भाई DREAM11 वगैरह बनाते हैं उनको काफ़ी हेल्प करेंगे ये की प्लेयर्स। और दूसरी तरफ नज़र डालें तो एडिलेड स्ट्राइकर के की प्लेयर्स में हैं जैक वेदरल्ड, Chris Lynn, Travis Head, Matt Short, Rashid Khan, Peter Siddle. देखो ट्रेविस हेड खेल सकते हैं, अगर ट्रेविस हेड नहीं खेलते हैं, ठीक है ना, तो आप बॉलर को ले सकते हैं। कौन? बैस अगर, ये भी की प्लेयर्स रहेंगे मैं एडिलेड के। बहुत अच्छी गेंदबाजी कराई थी इन्होंने, अभी देखा होगा सिडनी सिक्सर के खिलाफ मुकाबले में। तो क्रिस लिन देखो इस टीम में आए हैं, पहले ये ब्रिस्बेन हीट में थे और ये इस टीम में वन डाउन कर रहे हैं। वेदरलैंड के साथ जो ओपनिंग करते हैं वो मैथ्यू शॉर्ट कर रहे हैं, वन डाउन पर क्रिस लिन आते हैं। तो ओपनिंग अच्छी है, दोनों ही ये टीमें बहुत अच्छी हैं। मुकाबला बिल्कुल फिफ्टी फिफ्टी परसेंट बराबरी का है, आप ये नहीं कह सकते कि किसी भी टीम को किस तरीके का कोई बेनिफिट है। लेकिन थोड़ा सा अगर कहें तो इस मैच में अगर पहले बैटिंग करने वाली टीम अगर 160 पैंसठ कर लेती है, 160, तो बहुत अच्छी फाइट वो देगी। ये नहीं है कि आराम से चेस हो जाएगा, वो डिफेंड करने की दावेदार मानी जाएगी उसमें। अब सबसे ज़रूरी चीज़, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो के और भी नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को ऑन कर लो, जिससे कि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। विनिंग टीम ऑन टेलीग्राम और व्हाट्सअप, विनिंग टीम हमारी टेलीग्राम और व्हाट्सअप पे मिलती है, इसलिए व्हाट्सअप का नंबर नोट कर लो, चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे, eight four four seven nine three five three nine seven. और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाकर ज्वाइन कर लो और मजे लो। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।